नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel fantasy cricket clash में। आज हम बात करेंगे जो pro Kabaddi लीग का फाइनल मुकाबला होने वाला है इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करने वाले हैं। कौन सा प्लेयर आज के मुकाबले में दोस्तों आपको ग्रैंड लीग विन करा कर देगा और दोस्तों कौन सी टीम आपके लिए संभावित फाइनल विनर विनर हो सकती है, सभी के बारे में डिटेल से जानेंगे। लेकिन दोस्तों यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। और दोस्तों आप आ, हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हो या दोस्तों सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि जो डब्ल्यूपीएल है मतलब वुमेन्स प्रीमियम लीग, उसकी भी आपके लिए वीडियो मिलेंगी। उसके बाद दोस्तों जो क्रिकेट के आने वाले टूर्नामेंट है ना, सभी के बारे में अपडेट भी आपके लिए यहाँ पर मिलेगी। और आज तो Kabaddi का लास्ट मुकाबला है, तो दिल खोलकर लाइक करिएगा। लाइक करने में तो आप कंजूसी करिएगा ही मत। और जो भाई भी नए हैं और जिन्हें फाइनल टीम चाहिए वो आफ्टर टॉस अपडेट के लिए हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको Telegram की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फ्री गिव अवे आपके लिए यहाँ पर मिल जाएगा। और दोस्तों small league plus grand league का बेस्ट कॉम्बिनेशन भी आपको हमारे Telegram चैनल पर ही मिलने वाला है, तो आप हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको Telegram की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों माय फैमिली के बारे में। जिस भाई ने भी डाउनलोड नहीं किया हो वो डाउनलोड कर लीजिएगा। इससे बेस्ट एप्लीकेशन मेरे हिसाब से कोई भी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, बेस्ट एप्लीकेशन है आपको स्मॉल लीग के लिए और इजी विनिंग के लिए। अब इस ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, एक तो सबसे पहले आपके लिए लोएस्ट एंट्री फीस देना है, फिर दोस्तों आपके लिए एक से दो मिनट में बैंक विड्रॉ मिल जाएगा और उसके बाद लो कंपटीशन है, तो आप एक बार जरूर माई फैमिली में ट्राई कर कर देख लीजिएगा। <coughs> सॉरी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और डाउनलोड कर कर RAJ123 कोड डालना आप बिल्कुल मत भूलिएगा। आपकी तरफ से जीएसटी भी दोस्तों नहीं देना है, आपकी तरफ से जीएसटी भी हम देने वाले हैं। तो बस आप बिंदास खेलिएगा और विन करिएगा और रोज नए नए विनिंग के रिकॉर्ड बनाइएगा इसे डाउनलोड कर कर। तो चलिए बात करेंगे सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आ, आपके लिए पुनेरी पलटन के डिफेंस के बारे में और अटैक रहेगा हरियाणा स्टीलर्स का। फाइनल होने वाला है दोस्तों, दोनों ही टीमें जी जान से खेलने वाली हैं। तो आप देखोगे लगभग 65% राइट रेडर हैं और 35% दोस्तों हरियाणा के लेफ्ट रेडर हैं। और दोस्तों जो हरियाणा का सबसे मेन रेडर है वो विनय तेवतिया है, जो कि बहुत अच्छा अभी खेल रहा है। आप इस पर ज्यादा फोकस कर कर चल सकते हो। ऑलमोस्ट टीम की 60 से 70%, जी हाँ दोस्तों टोटल रेडिंग की 60 से 70% आपके लिए एक करते हुए नजर आ जाएंगे, विनय तेवतिया करते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद यदि आप देखोगे इनके बाद कौन रेडर आ, आ, रेडिंग करेगा दोस्तों, आ, तेजस पाटिल और विनय टाटे हैं और इस साइड से शिवम पटवारी। आपके लिए एक कुछ मेन रेडर हैं, इन पर आप थोड़ा ज्यादा फोकस कर कर चल सकते हो अदर प्लेयर की जगह पे। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले हम चेन वाइज चेन के बारे में। तो सबसे पहले जो फर्स्ट चेन रहेगी ना दोस्तों वो आकाश शिंदे की, और आकाश शिंदे के साथ रहेंगे दोस्तों मोहम्मद रिजा सादलू। जी हाँ दोस्तों, सादलू आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट गेंद सॉरी प्लेयर हैं दोस्तों, डिफेंडर हैं, इनके लगभग 100 टैकल पॉइंट होने वाले हैं। 98 या 97 इनके टैकल पॉइंट हो गए हैं और 100 दोस्तों टैकल पॉइंट इनके होने वाले हैं। हालांकि लास्ट मुकाबले में Akash Shinde as a substitute आए थे और उसके बाद भी इन्होंने दो रेड डाली थी। अब दोस्तों मेरे पास जो भी आफ्टर टॉस मतलब आफ्टर स्टार्टिंग सेवन कोई भी न्यूज आएगी ना, वो आपके लिए मैं Telegram पर अपडेट कर दूंगा, तो आप हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको Telegram की वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद जो हमारा रहेगा दोस्तों असलम इनामदार, सोलो प्लेयर रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आप इसे भी नोट कर कर चल सकते हो। उसके बाद जो नेक्स्ट रहेगा दोस्तों सांकेत सावंत, और सांकेत सावंत के बाद दोस्तों अविनेश नंदराजन। अविनेश नंदराजन की जगह ही आ, शायद आ, दोस्तों यहाँ पर आकाश शिंदे आए थे दोस्तों, इन्हें सब्स्टिट्यूट किया गया था। और जो लास्ट चेन रहेगी ना वो मोहित गोयट की, और मोहित गोयट के साथ रहेंगे दोस्तों गौरव खत्ते। इस टीम में आपके लिए मैं बता दूं, पुणे की टीम में, पुनेरी पलटन की टीम में पूरे ही प्लेयर इंपोर्टेंट हैं। लास्ट सीजन भी ये दोस्तों फाइनलिस्ट थे दोस्तों, दुर्भाग्य से फाइनल हार गए थे जयपुर पिंक पैंथर से, लेकिन इस बार दोनों ही दोस्तों जो भी जीतेगा ना, पहली बार दोस्तों वो जीतता हुआ नजर आ जाएगा pro Kabaddi लीग का फाइनल। जी हाँ दोस्तों, तो अब आप यहां पर देखिएगा विनय तेवतिया, विशाल टाटे और तेजस पाटिल और आशीष यहां पर रीडिंग डालने वाले हैं। अब इनके सामने दोस्तों डिफेंस सिस्टम कैसे काम करेगा, सबसे पहले तो मोहम्मद रजा सादलू बहुत एडवांस खेलते हैं और बहुत तगड़ा खेलते हैं, और इनका डिफेंस के बारे में तो मैं तो जितनी तारीफ करूं ना इनकी उतनी कम ही है। जी हाँ दोस्तों, उतनी कम है जितनी तारीफ करूं। तो आपके लिए यहां पर एक तो इन्हें एंट्री पॉइंट का फायदा मिलने वाला है, सेकंड दोस्तों इन्हें ब्लाइंड पोर्शन का, तो यहां पर टैकल करेंगे। फिर आकाश शिंदे इनके जो पार्टनर रहने वाले हैं ना वो भी तगड़ा खेलते हैं, और ये भी दोस्तों तो या तो ये रेडर को यहीं पर टैकल कर लेंगे और यहां पर टैकल नहीं करते तो फिर कैसे ये चांस बनाएंगे वो आप देखिएगा। तो सबसे पहले आप देखिएगा रेडर यहां पर बोनस पॉइंट लेने के लिए जाता है, मतलब इस पर ज्यादा अटैक करता है इस वाली चेन पर। तो यहां पर आप देखिएगा रेडर आया, यहां पर आ, यहां पर रेडर आया, इनके सामने रेडर ये खड़ा है, तो इनके सामने दोस्तों ये चेन झट से यहां पर आ जाएगी और रेडर को यहां पर दोस्तों टैकल कर लेगी। और अगला चांस क्या बनेगा, यहां पर रेडर बोनस पॉइंट लेने के लिए जाता है, मतलब इस वाली चेन पर ज्यादा अटैक करता है। तो अब यहां पर क्या सिचुएशन बनेगी वो आप देख लीजिएगा। रेडर आएगा दोस्तों, यहां पर रेडर आएगा, रेडर आएगा तो यहां पर आ, रेडर खड़ा रहेगा दोस्तों। अब इनके जो पास वाली चेन है वो यहां पर आकर रेडर को ब्लॉक कर देगी और रेडर को टैकल करने की कोशिश करेगी। बाई चांस रेडर को यदि टैकल नहीं कर पाती ना तो क्या होगा, ये वाली चेन आएगी और यहां पर रेडर को दोस्तों आ, रेडर वापस जाते टाइम दोस्तों या तो लॉबी से बाहर कर देगी और लॉबी से बाहर नहीं कर पाएगी तो दोस्तों यहां पर टैकल कर लेगी। और ये वाली चेन है दोस्तों, इसमें सादलू है, तो सादलू तो दोस्तों सभी काम अच्छे से करते हैं, चाहे वो लॉबी से बाहर कर बाहर करने का काम हो या फिर दोस्तों रेडर को टैकल करने का काम हो। तो ये चांसेस दोस्तों फर्स्ट चेन के लिए बनेंगे। और ये इन्हें तो मैं बोल रहा हूं ना कि कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी आज के मुकाबले में आप दे सकते हो। अब अगला प्लेयर रहेगा दोस्तों हमारा सोलो प्लेयर रहेगा। सोलो प्लेयर का आमतौर पर काम क्या होता है कि सिर्फ दोस्तों रेड डालना, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मैं बता रहा हूं यहां पर ऐसा नहीं है सोलो प्लेयर का काम। यहां पर सोलो प्लेयर बकायदा दोस्तों भाग लेता है। जी हाँ दोस्तों, असलम इनामदार भाग लेते हैं टैकल करने में भी, तो आपके लिए ये भी बहुत अच्छे ऑप्शन है कैप्टन और वाइस कैप्टनसी के लिए। अब जो नेक्स्ट चेन रहेगी, नेक्स्ट चेन में आपके लिए संकेत सावंत और अविनेश नंदराजन रहेंगे, जो कि दोनों ही काफी ज्यादा इंपोर्टेंट प्लेयर हैं। जी हाँ दोस्तों, हालांकि अविनेश नंदराजन को लास्ट मुकाबले में सब्स्टिट्यूट कर दिया गया था। तो आप यहां पर देखोगे क्या होता है कि मैंने आपके लिए पहले भी कई वीडियो में बता चुका हूं, जो राइट रेडर है ना, राइट कवर की तरफ ज्यादा चला जाता है। तो यहां पर मान लीजिएगा कि ए रेडर इस साइड थोड़ा ज्यादा जा रहा है, इस साइड यदि थोड़ा ज्यादा जाता है ना तो अविनेश नंदराजन के चांसेस बढ़ेंगे। तो फर्स्ट में फर्स्ट तो ये चांस रहेगा दोस्तों इस चेन को कि यहीं पर टैकल कर ले जैसा रेडर आए और रेडर को यहीं पर टैकल कर ले। सेकंड क्या रहेगा, मान लीजिएगा रेडर यहां पर बोनस पॉइंट लेने के लिए जाता है, मतलब इस चेन पर अटैक करता है। अब रेडर ये खड़ा है और इस चेन पर अटैक करता है तो रेडर को दोस्तों ए आकर यहां पर टैकल कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहां पर टैकल कर लेंगे। अब फिर क्या होगा, रेडर यहां पर बोनस पॉइंट लेने के लिए जाएगा, तब दोस्तों इनके पास वही सिचुएशन बनेगी जो दोस्तों इस चेन के साथ बनती थी। यहां पर रेडर आया, यहां पर रेडर खड़ा है, ये झट से जाएंगे रेडर के सामने, यहां पर दोस्तों जाकर ब्लॉक कर लेंगे और यहां पर ये आपके लिए पॉइंट दे सकते हैं। तो ये चांसेस बनने वाले हैं। तो दोस्तों ए आपके लिए सेकंड चेन की, और जो लास्ट चेन रहने वाली है ना, अब इसके लिए कौन कौन से चांस बनने वाले हैं वो आप यहां पर देख लीजिएगा दोस्तों। लास्ट चेन के लिए सबसे पहले तो दोस्तों इनको एडवांस खेलना पड़ेगा और पुनेरी पलटन के प्लेयर हैं तो एडवांस खेलने से तो दोस्तों ये बिल्कुल हिचकिचाएंगे नहीं, डेफिनेटली आपके लिए एडवांस खेलेंगे, बहुत अच्छे प्लेयर हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ये एडवांस खेलेंगे और यहाँ पर ये एडवांस खेलते हैं ना तो दोस्तों इनको आउट होने का खतरा भी हालांकि थोड़ा सा बढ़ जाता है, लेकिन आप आप सुनिएगा, एडवांस खेलेंगे तो दोस्तों पॉइंट देंगे। फिर दोस्तों मैंने आपके लिए बताया था कि रेडर यहाँ पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाता है, मतलब इस चेन पर थोड़ा ज्यादा अटैक होगा। अब इस चेन के दोस्तों जो सामने आएगी वो तो ए आ जाएगी रेडर की, लेकिन दोस्तों जो लास्ट चेन रहेगी ना वो ऐसी खड़ी रहेगी। जी हाँ दोस्तों, ऐसी खड़ी रहेगी। अब यहाँ पर रेडर यहाँ वापस जाता है, मान लीजिएगा ये चेन टैकल नहीं करती तो रेडर वापस जाएगा, तो यहाँ पर ये दोस्तों ऐसे धक्का देकर लॉबी से बाहर करेंगे या फिर लॉबी से बाहर नहीं कर पाएंगे तो दोस्तों इसे टैकल कर लेंगे। तो कुछ ऐसे चांसेस आपके लिए बनने वाले हैं। अब दोस्तों देखिएगा लास्ट चेन का एक और क्या चांस बनेगा, रेडर यहां पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाता है, मतलब इस चेन पर अटैक करता है, इस चेन पर अटैक करेगा तो रेडर को यहां पर ये दोस्तों बिल्कुल ब्लॉक कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ब्लॉक कर देंगी, ये वाली चेन यहां पर आएगी और रेडर को ब्लॉक कर देगी और यहां पर भी आपके लिए रेडर ने जैसे ही थोड़ा मौका दिया और ये टैकल कर लेंगे। तो दोस्तों ये राइट रेडर के सामने इनका डिफेंस सिस्टम काम करने वाला है। याद रखिएगा one of the best defence है पूरे टूर्नामेंट में, चाहे वो इनके रेडर हो या डिफेंडर हो, बेस्ट टीम रही है मेरे हिसाब से और ज्यादा चांसेस मेरे हिसाब से तो दोस्तों पुनेरी पलटन के हैं कि जो फाइनल जीत सकती है। अब देखोगे आप यहां पर चूंकि लेफ्ट रेडर भी 35% है तो हम अवॉइड नहीं कर सकते गौरव खत्री और मोहित गोयत को, जो कि दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। तो दोस्तों इनके साइड से भी रहने वाली है, वो ही चांस बनेंगे जो आपके लिए मैंने बताए थे। सबसे पहले आप जल्दी से शॉर्ट में समझ लीजिएगा। अब यहां पर क्या देखोगे, सबसे पहली चेन मोहित गोयत और मोहित गोयत के साथ रहेंगे दोस्तों गौरव खत्री। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट चेन ऑफ डिफेंस। अगला वो हमारा सोलो प्लेयर असलम इनामदार, फिर अविनेश नंदराजन, अविनेश नंदराजन, और अविनेश नंदराजन के साथ रहेंगे दोस्तों संकेत सावंत। और जो लास्ट चेन ऑफ डिफेंस रहने वाली है ना वो आपके लिए आकाश शिंदे, और आकाश शिंदे के साथ रहेंगे दोस्तों मोहम्मद रिजा सादलू। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद रिजा सादलू आकाश शिंदे के साथ रहने वाले हैं। मैं आपसे बार बार बोल रहा हूं, Telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। यदि यहाँ पर रेडिंग में कुछ फर्क आएगा ना, किसी नए प्लेयर को ऐड करेंगे ना, तो वो आपके लिए मैं अपडेट हमारे Telegram चैनल पर ही करूंगा, तो आप Telegram ज्वाइन करना मत भूलिएगा। अब मान लीजिएगा 35% रेडिंग यहाँ पर होनी है, 35% रेडिंग यहाँ पर होगी तो सबसे पहले क्या चांस बनेगा, यहाँ पर रेडर आएगा और दोस्तों रेडर को एक तो ब्लाइंड पोर्शन का और सेकंड दोस्तों एंट्री पॉइंट का फायदा मिलने वाला है, यहाँ पर टैकल कर सकता है। फिर अगला मैंने आपके लिए क्या बताया था इसका, मान लीजिएगा असलम इनामदार यहाँ पर है, यहाँ पर आपके लिए बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाता है रेडर यहाँ पर, मतलब इस चेन पर अटैक करेगा तो सीधा दोस्तों इसके लिए फायदा होगा। यहाँ पर अटैक करेगा ना तो यहाँ पर ये दोस्तों चेन बनाकर आएंगे, चेन लेकर आएंगे और इसको टैकल करेंगे। इसमें दोनों ही प्लेयर बहुत खतरनाक हैं, चाहे वो गौरव खत्री हो या फिर दोस्तों मोहित गोयट हो, दोनों ही प्लेयर हैं। अगला चांस क्या रहेगा, अब मान लीजिएगा रेडर यहाँ पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए आता है, मतलब इस वाली चेन पर अटैक करता है, यहाँ पर अटैक करेगा ना, रेडर ही खड़ा है, यहाँ पर अटैक करेगा तो आप यहाँ पर देखिएगा इनके सामने आएंगे और दोस्तों यहाँ पर ये इसे टैकल करेंगे या फिर लॉबी से बाहर करेंगे या दोस्तों ये टैकल करेंगे। अब देखिएगा आप नेक्स्ट नेक्स्ट में असलम इनामदार के बारे में आपके लिए आ, सब कुछ डिटेल से बता ही चुका हूं कि असलम इनामदार का क्या रोल रहने वाला है। इनके दो रोल रहेंगे, ए डिफेंस डिफेंडिंग में भी अच्छा खेलते हैं, डिफेंस में भी अच्छा खेलते हैं। उसके बाद दोस्तों ये आपके लिए खेलते हैं अच्छा कहां पर, अटैक के लिए भी अच्छा खेलते हैं। उसके बाद अगला देखोगे अविनेश नंदराजन और सांकेत सावंत, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। इनके सामने चूंकि रेडिंग होगी, जी हाँ दोस्तों जो 35% रेडिंग है इनके सामने रहने वाली है, या तो ये सामने से आए और रेडर को यहाँ पर सामने के सामने टैकल कर लें, एक तो ये चांसेस बनेगा। अगला चांसेस क्या बनेगा, रेडर यहाँ पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाएगा, मतलब इस चेन पर रेडर अटैक करेगा। अब रेडर आएगा यहाँ सा, इस चेन पर यहाँ पर खड़ा रहेगा, ये रेडर को सामने आकर दोस्तों यहाँ पर टैकल कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों यहाँ पर आकर टैकल कर लेंगे। अगला क्या रहेगा, रेडर यहाँ पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाएगा, मतलब इस चेन पर अटैक करेगा तो रेडर आएगा और रेडर के सामने एक बार फिर से दोस्तों ये यहाँ पर टैकल कर लेंगे। तो कुछ आपके लिए ये चांसेस बनने वाले हैं सेकंड वाली चेन के लिए। और जो लास्ट वाली चेन है ना दोस्तों, उसको क्या बनने वाला है आप उसका भी थोड़ा सा देख लीजिएगा। उसको एक तो दोस्तों मैंने बताया था कि एडवांस, अब एडवांस हम उम्मीद बिल्कुल कर सकते हैं मोहम्मद रेजा सादलू से कि ये एडवांस खेलने में हिचकिचाएंगे नहीं, एडवांस खेलेंगे तो वहां पर आपके लिए पॉइंट देंगे। फिर सेकंड क्या होगा दोस्तों, ये एडवांस खेलकर पॉइंट देंगे। सेकंड मान लीजिएगा रेडर यहाँ पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए आता है, मतलब इस चेन पर अटैक करता है, इस चेन पर अटैक करेगा ना तो इसके सबसे पास वाली चेन है। और दोस्तों जैसे ही रेडर की मोहम्मद रेजा सादलू पे से नजर हटी और रेडर के साथ दुर्घटना घटी। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही नजर हटी और दुर्घटना घटी रेडर के साथ, रेजा मोहम्मद रेजा सादलू बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो बिल्कुल डेफिनेटली अगला रेडर यहां पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाएगा तो फिर दो चांसेस बनेंगे, या तो रेडर को लॉबी से बाहर कर दें दोस्तों, ये धक्का मारकर लॉबी से बाहर कर देंगे या फिर दोस्तों रेडर को टैकल कर लेंगे। तो ये चांसेस आपके लिए राइट लेफ्ट लेफ्ट रेडर के सामने इनका डिफेंस सिस्टम काम करेगा। अब हम बात करेंगे दोस्तों इनके अटैक के बारे में। अटैक रहेगा दोस्तों हरियाणा का, सॉरी पुनेरी पलटन का, और डिफेंस रहेगा हरियाणा का। हरियाणा की टीम भी दोस्तों लास्ट मुकाबले में दिल फेफड़े सभी जीत ली, इतना अच्छा खेली, बहुत अच्छा खेली मतलब। तो आप देखोगे लगभग 65% रेडिंग होगी दोस्तों आ, इनकी राइट रेडर है, और लेफ्ट रेडर दोस्तों आप देखोगे 35%। इसमें असलम इनामदार भी हैं जो कि मेन रेडर हैं, लेकिन याद रखिएगा इनकी मिलीजुली रेडिंग होती है। पंकज मोहिते भी करते हैं, आ, आ, पंकज मोहिते, गौरव गुड और नितिन भी करते हैं। तो ऐसे करके लगभग थर्टी सिक्सटी फाइव परसेंट रेडिंग आपके लिए राइट रेडिंग हो सकती है और थर्टी फाइव परसेंट आपके लिए लेफ्ट रेडिंग हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, यदि आकाश शिंदे स्टार्टिंग सेवन में नहीं खेले तब आपके लिए ये थोड़ा गड़बड़ाएगा, इस साइड 65 होगी। यदि आकाश शिंदे स्टार्टिंग सेवन में खेलते हैं तो आप देखोगे इस साइड लगभग आपके लिए 60% रेडिंग पहुंच सकती है। इसलिए बोल रहा हूं आप Telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको Telegram की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करेंगे सबसे पहले यहां पर आपके लिए शिवम पाटरे और Mohit. First chain of defence में शिवम पाटरे और शिवम पाटरे के साथ रहने वाले हैं मोहित। फिर अगली अगला हमारा जो कि इंपोर्टेंट प्लेयर है विनय, सोलो रेडर रहेगा। उसके बाद आप देखोगे जयदीप दहिया बहुत इंपोर्टेंट है और जयदीप दहिया के साथ आप देखोगे मोहित नंदाल है। मोहित नंदाल ये भी बिल्कुल इंपोर्टेंट है। और जो लास्ट चेन ऑफ डिफेंस रहेगी आशीष और राहुल सेतपाल की रहेगी। जी हाँ दोस्तों, आशीष और आशीष के साथ रहेंगे राहुल सेतपाल। हालांकि दोनों ही टीमों में अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन फिर भी मैं फेवरेट किसको मान रहा हूं, पुनेरी पलटन को। आप देखोगे यहाँ पे यहाँ पर पंकज गोयट और मोहिते और दोस्तों मोहित गोयट, पंकज मोहिते और नितिन इस साइड से रेडिंग करेंगे। तो इनके लिए जो फर्स्ट चेन ऑफ डिफेंस है शिवम पट, शिवम पटारे और मोहित, फर्स्ट क्या फायदा मिलने वाला है, एंट्री पॉइंट का। जी हाँ दोस्तों, एंट्री पॉइंट का फायदा मिलेगा और फिर दोस्तों एंट्री पॉइंट के बाद ब्लाइंड पोर्शन का फायदा मिलने वाला है। तो रेडर को यहां पर आ, दोस्तों <clears throat> टैकल कर सकते हैं। अगला दोस्तों इनके लिए क्या आ, अगला चांस क्या रहेगा, मान लीजिएगा रेडर यहां पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाएगा तो ये चेन दोस्तों इसके रेडर के यहां पास में खड़ी रहेगी और ए वाली चेन रेडर के सामने आ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, ए सामने आ जाएगी रेडर को, तो या तो रेडर को यहां पर ये दोस्तों टैकल कर लेंगे, टैकल नहीं करेंगे तो ए वाली चेन दोस्तों रेडर को यहां पर लॉबी से बाहर कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, लॉबी से बाहर कर सकती है। अगला क्या रहेगा चांस इनके पास, अगला मान लीजिएगा यहां पर रेडर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए आता है, तब दोस्तों आपके लिए यहां पर एक बार फिर चांसेस बनेगा कि रेडर के सामने आकर दोस्तों ये लॉबी से रेडर को बाहर कर दें। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपके लिए एक बार ध्यान से देख लीजिएगा, बता देता हूं। रेडर आया, ये रेडर खड़ा है, इनके सबसे पास वाली चेन ही है, तो ये रेडर के सामने आ गई और दोस्तों ए वाले चेन झट से आए यहाँ पर, मान लीजिएगा इस चेन के सामने खड़े हैं अभी, और रेडर को यदि ये टैकल नहीं करती तो रेडर वापस जाएगा, वापस जाएगा तो ए अटैक कर देंगे, ए अटैक करेंगे, या तो रेडर को लॉबी से बाहर करेंगे या फिर दोस्तों यहाँ पर टैकल कर लेंगे। तो कुछ ऐसे चांसेस ये बनाएंगे पॉइंट देने के। अगला हमारा सोलो प्लेयर रहेगा और दोस्तों सोलो प्लेयर का ज्यादा रोल मैंने आपके लिए बता ही दिया है, सिर्फ रेडिंग करने का रहता है और विनय इनकी टीम के सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के। जी हाँ दोस्तों, स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के। तो आप देखोगे सबसे पहले <clears throat> या तो दोस्तों ये सीधा इनको टैकल कर लें रेडर को, जो कि रेडर सीधा आएगा, सीधा रेडर को ये टैकल कर लें, और यदि सीधा टैकल नहीं करते ना तो इनके पास अगला चांसेस रहेगा रेडर यहाँ पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाए, मतलब इस चेन पर अटैक करे, इस चेन पर अटैक करेगा तो रेडर के सामने आ जाएंगे और दोस्तों रेडर को ब्लॉक कर करे पॉइंट ले सकते हैं। हालांकि रेडर भी याद रखिएगा कि असलम इनामदार, पंकज मोहिते और मोहित गोयड़ जैसे रेडर इनके सामने रहेंगे तो इतना आसान तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए चांसेस बता रहा हूं। अब मान लीजिएगा यहां पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए जाएगा तो सबसे पास वाली चेन है और यहां पर दोस्तों इनको आकर ब्लॉक कर कर ये पॉइंट दे सकती है। आपके लिए कुछ ये चांसेस बनने वाले हैं। और सीधे सीधे आए और टैकल कर ले वो तो दोस्तों इनके पास या किसी भी चेन के पास मेरे हिसाब से ज्यादा चांस रहता है और चांस रहता ही, लेकिन जो सेंटर चेन रहती है ना, बीच वाली चेन, उसके पास थोड़ा सा ये चांसेस ज्यादा रहता है। तो चलिए अब हम बात करेंगे लास्ट चेन ऑफ डिफेंस के बारे में। लास्ट चेन ऑफ डिफेंस के बारे में यदि चर्चा की जाए तो सबसे पहले आप देखिएगा इन्हें एडवांस खेलना पड़ेगा, क्योंकि एडवांस 65% रेटिंग यहां पर होने वाली है तो एडवांस खेलना पड़ेगा। अब नेक्स्ट क्या रहेगा, मैंने वही बताया था, यहां पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए आएगा तो यहां पर आएगा दोस्तों ए, आ, इसके पास दो चांसेस बनेंगे, या तो यहीं के यहीं रेडर को यहां से मान लीजिए रेडर वापस जाता है, ए वाली चेन रेडर को टैकल नहीं करती, या तो यहीं के यहीं रेडर को दोस्तों ये टैकल कर लें, या फिर दोस्तों लॉबी से बाहर कर दें धक्का मारकर। दो चांसेस बनेंगे, एक ये चांसेस बनेगा। नेक्स्ट रेडर यहां पर बोनस पॉइंट क्लेम करने के लिए आएगा तो सबसे पास वाली चेन है, जी हाँ दोस्तों सबसे पास वाली चेन है और यहां पर रेडर क्लेम करने के लिए आता है, पॉइंट क्लेम करने के लिए आएगा तो रेडर के सामने ही खड़े रहेंगे और रेडर को यहां पर दोस्तों ये टैकल कर सकते हैं। तो कुछ ऐसा दोस्तों इनका राइट रेडर के सामने इनका डिफेंस सिस्टम काम करने वाला है। लेफ्ट रेडर के बारे में मैंने आपके लिए बता ही दिया था। और दोस्तों लेफ्ट रेडिंग या राइट रेडिंग में कुछ भी परसेंटेज में चेंजेस होगा ना, उसके बारे में अपडेट मैं Telegram पर करूंगा, तो आप Telegram जरूर ज्वाइन कर लें। लेकिन मैंने अभी आपके लिए एक टीम रखी है, वो आप देख लीजिएगा और फाइनल अपडेट के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। जो टीम मैंने रखी है वो अविनेश नंदराजन है दोस्तों। यदि ये दोस्तों थोड़ी इन पर रिस्क होगी तो मैं इन्हें ड्रॉप भी कर सकता हूं। फिर आप देखोगे राहुल सेतपाल है, मोहम्मद रजा सादलू हैं, असलम इनामदार हैं और दोस्तों यहाँ पर देखोगे विनय जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मोहित गोयट हैं और दोस्तों यहाँ पर पंकज मोहिते हैं। ये मैंने अभी अपनी टीम रखी है, लेकिन जो फाइनल अपडेट आएगी वो आपके लिए मैं Telegram पर अपडेट करूंगा, तो आप हमारा Telegram ज्वाइन करना मत भूलिएगा। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।